दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। जीरो कैपिटल है फिर भी करोड़पति कैसे बने, यानी कि जो आज का टॉपिक है, जिनके पास कुछ नहीं है लगाने को मार्केट में, वो किस प्रकार से फाइनेंशियल फ्रीडम को मात्र 10 वर्षों में चाहें तो अचीव कर सकते हैं। आज इस टॉपिक पे हम चर्चा कर रहे हैं, तो पूरा वीडियो आप तन्मयता से सुनिएगा। उसके बाद जो भी आपका कंक्लूजन हो, कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट्स में रखिएगा या फिर उस पर अमल करिएगा। महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पे हमने लिखे हुए हैं। रिस्क टेकिंग एबिलिटी, यानी कि साहस आपके अंदर होना चाहिए। जो आपके अंदर स्किल्स हैं उनको आप पहचानें कि आप क्या कर सकते हैं। तीसरा, अर्निंग्स, उनके स्रोतों को ढूंढना, किस प्रकार से कहाँ-कहाँ से पैसे आप कमा सकते हैं। चौथा है फेथ, अपने पर और बाजार पर विश्वास करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इन्हीं चार बिंदुओं पे पूरा वीडियो आधारित है, तो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। अंत में आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से आप पैसे बना सकते हैं, तो पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा। यदि आज की डेट में आपके पास ज़ीरो अमाउंट है तो सबसे पहले कुछ बातों का आप गांठ बांध लीजिए कि आज आपके पास खोने को कुछ नहीं है, आप ज़ीरो हैं, बट पाने को बहुत लालायित हैं, तो निम्नलिखित बिंदुओं पर जो हमने अभी चर्चा की उन पे अमल करना होगा। कि डेयरिंग यानी कि करेज, किस प्रकार से आप अपने अंदर साहस जगाएं, yes you can do it वाला एटीट्यूड रखें। किस प्रकार से अर्निंग्स के स्रोत को ढूंढना, आपके अंदर कौन सी स्किल है जिसके प्रदर्शन से या ऐसी सेवा देने के बदले आपको अच्छी आमदनी हो सकती है, वो ढूंढें। यदि आपके पास कोई खेत है तो आप किस प्रकार से उसको उपजाऊ बनाकर उससे पैसे कमा सकते हैं, कितनी साल की फसलें आप निकाल सकते हैं, कितनी कमर्शियल फसलें निकाल सकते हैं, उस पे आप काम करें। ज़मीन है कोई खाली पड़ी है, बेकार पड़ी है, उसको दुकान बना दें, या ऑलरेडी दुकान है बंद पड़ी है तो उसको आप रेंट आउट करें, उसको भाड़े पे दें। किस प्रकार से उससे पैसे आप कमाएं। कोई भी चीज़ बेकार पड़ी है उसको यूटिलाइज करें, उसको मोनेटाइज करें। कोई भी एसेट लाइक आपके एक एग्जाम्पल के लिए जो आपके जीवन में कोई वैल्यू नहीं दे रही है उसे निकाल कर जो भी पैसे प्राप्त हो सके उनको इकट्ठे करें। ईश्वर ने आपको हाथ पैर दिए हैं तो कैसे आप शर्म लिहाज का त्याग कर ऐसे कार्य करके, नौकरी करके, कोई सर्विस देके पैसे इकट्ठे करें। Part time job, service, marketing etcetera, car driving, कुछ भी कर सकते हैं। यदि इसके लिए किसी प्रकार का मोटिवेशन नहीं मिल रहा है तो आप अपने आस पड़ोस में देखें जो आपसे कई गुना अमीर है, लग्जरी कार है, उसका रुतबा है, उसको माइंड में रखकर यह तय करें कि एक दिन तुझसे बड़ा बन के दिखाऊंगा। हेल्दी भाव से ऐसी ईर्ष्या रखें बल्कि कोई बुरा ना सोचे उसके बारे में, और मैक्सिमम अपने पुरुषार्थ का उपयोग करके प्रत्येक समय कमाने की सोचे। इससे आपको पैसे कमाने की लत लग जाएगी और जब पैसे आने लगेंगे तो उन्हें आप सेव करके ये सोचे कि आपके साथ आपका पैसा भी आपके लिए कमाए। आप तो कमा ही रहे हैं, आपका पैसा भी आपके लिए कमाए। तो कौन सी ऐसी जगह है जहां हमें अच्छा रिटर्न मिल सकता है, वो है StockMarket. याद रहे कि रिस्क लेना है इस पैसे का, क्योंकि आपके पास ज़ीरो रुपए थे और यदि कड़े परिश्रम से आप कमा रहे हैं तो उस पर किसी प्रकार का मोह ना रखें, बल्कि उसे रिस्क लेकर बाजार में प्रेषित करें, निवेश करें, उसको बाजार में डालें। तो इसके लिए आपके पास Demat अकाउंट का होना बहुत आवश्यक है। तो अगर नहीं है तो ZERODHA में ओपन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में उसका दिया गया है, क्योंकि उसमें डिलीवरी यानी शेयर खरीदने और बेचने और लंबे समय तक रखने के लिए उसमें किसी प्रकार के कोई चार्जेस नहीं है। तो देखिए, एक आम भारतीय हृष्ट-पुष्ट युवा, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या कम पढ़ा लिखा हो, पैसा दिमाग से बनता है। कुछ केसेस में अधिक पढ़ा व्यक्ति कुछ कार्यों को करने में शर्म संकोच करता है, तो जिसके पास डिग्री नहीं है वो अधिक तल्लीनता से पैसे कमाने के अनेक स्रोतों को ढूंढ सकता है और सफल भी होगा। उसकी मेहनत और इस प्रोसेस को जब वो जिएगा, वही अनुभव उसे सफल बनाएगा, पैसा कमवाएगा। एग्जाम्पल के लिए, यदि आपको कार चलाना आता है और आप आठवीं पास हैं, पाँचवीं पास हैं, तो कोशिश करें कि BMW, Mercedes इस लेवल की कार चलाएं, उन रईसों के ड्राइवर बने जहां पर आपको अधिक भुगतान प्राप्त हो सके, यानी ज़्यादा पेमेंट आपको मिले। वहीं पर हो सकता है कि एक डिग्री होल्डर इसमें शर्म या संकोच करे तो अपने हिसाब से कोई ट्यूशन या कुछ ऐसा कर सकता है। लेकिन जो भी स्किल उसके अंदर है, जो भी गुण है जिसमें उसको मज़ा आता है, वो सर्विस देके वो पैसा कमाए। याद रहे कि यहाँ पे कोई गलत कार्य ना करें। अब इतनी बातें जो मैंने कही आप समझ गए कि अगर आप स्वस्थ हैं, आपके पास हाथ पैर हैं, युवा हैं, जोशीले हैं, अभी कुछ नहीं कर रहे हैं, मात्र खाली टाइम पास कर रहे हैं, क्रिकेट मैच देख रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, वो सारा कुछ छोड़ के पैसा कमाने को करें। ज़िंदगी आपने बहुत जी ली अगर आप 20-25 साल के हो चुके हैं तो। इस तरीके से यदि आप गिरी से गिरी हालत में देखिए, कोई एक ओला ड्राइवर हो, कोई एक आम आदमी भी हो, कोई एक ठेला लगाने वाला भी हो, सब्जी बेचने वाला हो, यदि वो 15 से बीस हज़ार रुपये महीने कमा लेता है तो दस हज़ार रुपये में अपना निर्वहन करे और दस हज़ार रुपये उसे इन्वेस्ट करने की सोचे और इस प्रयास में रहे कि अगले साल इस वर्ष से अधिक सैलरी प्राप्त हो। यानी कि अगर इस एक साल में बीस हज़ार महीने कमा रहा हूँ तो अगले साल करीब करीब पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार महीने आप कमाने की सोचें। और क्या कर सकते हैं या और सैलरी किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं, जॉब स्विच कर सकते हैं, कुछ भी करें। लक्ष्य को पाने के लिए आपको करना है, एक करोड़ कमाने के लिए आपको ये सब करना ही पड़ेगा। ड्राइविंग मात्र एक उदाहरण है कि आवश्यक नहीं कि आप यही करें, अनेक प्रकार की विधाएं मनुष्य जानता है, तो अपनी स्किल को पहचानते हुए वो कार्य करके पैसा कमाएं। अब दस हज़ार को कैसे निवेश करें? अपने Demat अकाउंट में कुछ सेक्टर्स पहचानें। एफ जो लंबे समय तक कंपनियां चलेंगी, जो आपको पाँच से दस साल तक कोई तकलीफ नहीं देंगी। आईटी सॉफ्टवेयर की कंपनियां हो गई, जो छोटी स्मॉल कैप की कंपनियां हो, बहुत बढ़िया कंपनियां हो, डेट फ्री कंपनियां हो, लाइफ स्टाइल से संबंधित हो। ग्रीन एनर्जी जो वैश्विक एक समस्या है उसको दूर करते हुए भारत बहुत ही अग्रणी बन रहा है, तो इस तरीके की कंपनियां भी सोलर वाली या सर्विसेज देने वाली चलेंगी भविष्य में। तो इन पे भी नज़र रखें कौन सी ऐसी स्मॉल कैप की कंपनियां हो सकती हैं। और जो एनबीएफसी जो लोन वगैरह देती है, बैंक्स मैं यहाँ पे नहीं रख रहा हूँ, छोटी-छोटी एनबीएफसी हैं, फिनटेक कंपनियां हैं, बढ़िया कंपनी जिनमें बहुत ज़्यादा फ्यूचर है। इस तरीके के और भी कुछ अच्छे सेक्टर्स हो गए, केमिकल्स के हो गए, बशर्ते आपको पहचानना है। अब रही बात कि हम Stocks क्यों नहीं बता रहे हैं, आप लोग सोच रहे हो कि आज आपने Stocks नहीं बताए। मैं आपको बता दूं कि हमने बहुत सारे पोर्टफोलियोज बनाए हैं, अलग-अलग Stocks बताए हैं। आप उन वीडियोस को देखिए और अपने मन के मुताबिक अलग-अलग सेक्टर की बेस्ट कंपनियां चुनिए। छोटी-छोटी स्मॉल कैप की कंपनियां बहुत बारी बताए हैं, आप बोर हो जाते हैं कि सर वही कंपनियां आप रिपीट करते हैं, जबकि उन्हीं में दम है, पोटेंशियल है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं, कुछ ऐसी कंपनियां मैंने सरकारी बताई थी डिविडेंड को लेके, लोगों ने बहुत ट्रोल किया था कि सर जिसमें ग्रोथ नहीं है आप ऐसी आप पीएसयूज कंपनी बता रहे हैं, लेकिन मेरा नज़रिया, पॉइंट ऑफ व्यू अलग था। आज वो कंपनियां दस गुना हो चुकी हैं, आज वो कंपनियां छः छः गुना हो चुकी हैं, तीन तीन गुना हो चुकी हैं, मात्र छः महीने साल भर में। तो क्या होता है कि कोई भी एक्सपर्ट या कोई भी किसी कंपनी को पहचानता है तो खुल के नहीं बता सकता पब्लिकली, बट समझने वाले समझदार हैं। इसलिए स्टॉक का चयन आप अपने हिसाब से करें। मैंने इन सारे सेक्टर्स पे वीडियो बनाए हुए हैं, आप हमारे वीडियो में विजिट तो कीजिए, थोड़ी रिसर्च तो करनी पड़ेगी आपको स्टॉक सिलेक्शन में। तो Stocks आप छः सेलेक्ट कीजिए, छः Stocks आप चुनिए अलग-अलग सेक्टर्स के, हर महीने उनको खरीदते जाइए। पोर्टफोलियो पंद्रह दिन में या महीने में कभी एक बार देखिए। हाँ, आप टीवी बिल्कुल मत देखना, टीवी देखेंगे तो वहाँ अनेक प्रकार की जो है दिन भर उनको कुछ ना कुछ बोलना होता है किसी स्टॉक के बारे में, किसी सेक्टर के बारे में। आज ख़राब बताएंगे, कल अच्छा बता देंगे, फिर कहेंगे कि हमने देखिए इसको बताया था। इस तरीके से झांसे में मत आइएगा आप, क्योंकि वहाँ पे कोई सीधे उनकी बुराई नहीं कर सकता। हम तो वीडियो बनाते हैं, कोई ट्रोल करता है, कोई कमेंट करता है, सीधे यहाँ पे हमें रिव्यू मिल जाता है। जो अच्छे आपको यूट्यूबर्स लगे, जो अच्छी एडवाइस देते हों, अनेक प्रकार के कई सारे हैं भांति भांति के, तो वहाँ से आप सीख सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप मेरे द्वारा ही सीखें, मैं तो सिर्फ कंपनियां बताता हूँ, निर्णय तो आपका होगा कौन सी कंपनी आप खरीदते हैं या बेचते हैं। क्योंकि टीवी देखेंगे आप घबरा के कोई स्टॉक बेच देंगे, वहाँ पे कोई कमेंट्री कर देगा, कोई ख़रीदने के लिए कह देगा, आप लेके फंस जाएंगे।
और बिल्कुल भी आपको ट्रेडिंग नहीं करना है, उसमें समय बर्बाद होगा और हमेशा आपको हताशा हाथ लगेगी, काम करने में मन भी नहीं लगेगा। ट्रेडिंग हमारे लिए छोड़ दीजिए, चाहे इन्फोसिस हो, चाहे एच डी एफ सी हो, चाहे बजाज फाइनेंस हो, हमें पता है कौन सा स्टॉक कब गिरता है तो कब उसकी पिटाई करनी है, उसको उठा लेना है। तो वो एक क्वार्टर में 2-3 महीने में ही 35-40% छोड़ के रिटर्न जाता है, 25%, 30%, तब तक हम छूते ही नहीं हैं, चाहे बजाज हो चाहे बड़ी कंपनियां हो, तभी लूटते हैं जब वो बहुत ज़्यादा गिर जाता है। कई दफ़ा हमने आपके समक्ष रखा, लेकिन आपको उसमें नहीं पड़ना है, वो अनुभव के आधार पे आता है। एक समय के बाद जब आप मार्केट को ट्रैक करते रहेंगे 5-10 साल में, वो आपको सिद्धि प्राप्त होगी, किसी भी स्टॉक को आप टच कर लेंगे, वो देख के ही पैसा जाएगा। ये मेरा अनुभव कहता है। इस तरह यदि आप 10 साल में निवेश करते हुए आपने करीब 12 लाख रुपया निवेश कर दिया, यानी कि 10,000 महीने आप निवेश कर रहे हैं, 12 लाख 10 वर्षों में आपने निवेश कर दिया। आप जो कंपनियां चुनेंगे, देखिए भारतवर्ष में बहुत ग्रोथ बाकी है, अभी तो 3.5 ट्रिलियन इकोनॉमी है, 5 ट्रिलियन की होगी 10 साल में, हो सकता है कि 6-7 ट्रिलियन की इकोनॉमी हो जाए, इतना पैसा आएगा बाजार में, दिमाग आउट हो जाएगा आपका। तो 25% सी ए जी आर यहाँ पे लिख देता हूँ, जो आपको सालाना रिटर्न मिलेगा, ये कम से कम इतना मिलेगा ही मिलेगा। स्मॉल कैप में अच्छी कंपनियां आपने पकड़ रखी हैं तो आपको यहाँ पे जो पैसा बन जा रहा है 10 साल में इस सी ए जी आर के हिसाब से 12 लाख आपने निवेश किया 10,000 पर मंथ, वो मात्र बन रहा है 53,28,000 के आसपास। तो अभी भी आप करोड़पति नहीं बने। तो सबसे बेस्ट तरीका मैं आपको बताऊंगा कि ज़रूरी नहीं कि आप अभी मेहनत करके 20,000 महीने कमा रहे हैं, 10,000 बचा रहे हैं, तो अगले साल हो सकता है आपको पैसे कमाने का खून लग गया, आदत लग गई, आप 30,000 महीने कमाएंगे। फिर अगले साल हो सकता है 35,000 महीने कमाएं, अगले साल हो सकता है कि 4-5 साल बाद आपकी महीने की इनकम हो जाए, क्योंकि महंगाई दर भी बढ़ रही है, सैलरी वगैरह, पेंशन सर्विस देने का पैसा भी बढ़ेगा। तो इस तरीके से आपको स्टेप अप एसआईपी करनी है। स्टेप अप एसआईपी क्या होता है कि एक साल आपने 10,000 महीने निवेश किया, आप कम से कम 25% बढ़ा दीजिए, यानी कि 10,000 इस साल महीने की आप निवेश कर रहे हैं तो अगले साल से आप 12,500 निवेश कीजिए। फिर अगले साल फिर आपकी जो है सैलरी बढ़ाई या नहीं बढ़ रही तो पार्ट टाइम जॉब करके और अधिक कमा के उसको जो है हर साल 25% से जो है स्टेप अप एसआईपी करते जाइए, बढ़ाते जाइए। तो यहाँ पे देखिए 10,000 रुपये यदि आप निवेश कर रहे हैं और प्रतिवर्ष जो है 25% की स्टेप अप एसआईपी बढ़ाते जा रहे हैं और 25% सी ए जी आर आपको यदि मिलता जा रहा है और मिलेगा अच्छी कंपनियों में, क्योंकि अगर एक लॉन्ग टर्म में देखें तो म्यूचुअल फंड्स ने भी 25-30 परसेंट रिटर्न बना के दिए हैं स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स ने भी, और टाइम पीरियड आपने 10 साल का रखा है तो मालिक यहाँ पे देखिए एक करोड़ एक लाख साठ हजार तीन सौ चौंतीस रुपए बनते हुए नजर आ रहे हैं। आप जो निवेश कर चुके हैं वो करीब 39 लाख रुपीस के आसपास स्टेप अप एसआईपी करते हुए, और एस्टिमेटेड जो रिटर्न आपको प्राप्त हुआ इकसठ के आसपास, तो इस तरीके से एक करोड़ की धनराशि आपको प्राप्त होने जा रही है। तो होगा क्या, आपको ये असंभव सा आश्चर्यजनक सा लग रहा होगा, कुछ नहीं, जब भी कोई कदम आप उठाते हैं तो रास्ते अपने आप खुलते जाते हैं, किसी भी फील्ड में हो, ये आप मान के चलिए। जहां आप कुछ नहीं कर रहे हैं, ज़ीरो हैं, बैठे हैं, गप्पे मार रहे हैं, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, कोई फ्यूचर का प्लान नहीं है, इस तरीके की प्लानिंग करके आप करोड़ नहीं दो करोड़ भी बना सकते हैं। आपका दिमाग कितना चलता है, आप कितनी मेहनत कर सकते हैं, तो मात्र 10 साल में, आप 25 साल के हैं तो 35 साल में करोड़पति हो गए, 35 साल के हैं तो 45 साल में। अब यहाँ बताने की जरूरत नहीं कि यदि एक करोड़ रुपए आपके पास आ गए तो फिर इसके बाद फाइनेंशियल फ्रीडम तो आप प्राप्त कर ही लेंगे। एक करोड़ रुपए धनराशि इतनी बड़ी धनराशि होती है। देखिए महंगाई दर को मत जोड़िए यहाँ पे। इस एक करोड़ को आप कहीं भी रखेंगे तो इतना पैसा ज़रूर आने लगेगा कि आप कुछ भी नहीं करेंगे तो भी, अगर एफडी भी रख देंगे तो भी आपको अच्छा पचास हज़ार रुपये साल का मिलेगा छः परसेंट के हिसाब से। इस तरीके से एक करोड़ आने के बाद आदमी का माइंड ऑटोमेटिक चलने लगता है कि अब मैं क्या करूं। रईस आदमी की बहुत बड़ी वैल्यू है इस संसार में, खासकर भारतवर्ष में। दस लोग सलाम करते हैं कि बहुत मेहनत से इसने पैसे कमाए हैं। फिर आप घूमिए फिरिए, कुछ भी कीजिए, तमाम तरीके के रास्ते खुल जाते हैं। तो आशा है कि आज का जो वीडियो है एक अलग तरीके से मैंने बनाने की कोशिश की है। जो कुछ नहीं कर रहे हैं, जो फ्री बैठे हैं, उनके अंदर जो एक एनर्जी छुपी हुई है, आप भी कर सकते हैं, आप भी अमीर बन सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप करोड़पति ही बने, आपके पास पचास लाख रुपए आ गए तो भी बहुत बड़ी बात हो जाती है। आपने पच्चीस लाख ही, आप जहां ज़ीरो थे, हो सकता है कि पाँच साल ऐसे ही घूमते फिरते रहते, कुछ नहीं कमाते। आखिरकार कुछ नहीं से तो कुछ तो भला है, कुछ तो आया है। तो इस तरीके से दोस्तों इच्छा शक्ति को रखते हुए हमने तो मात्र कैलकुलेशन बताया है, लेकिन बाज़ार बहुत पैसा देता है और आने वाले समय में और तगड़ा पैसा बनेगा। गौर से किसी स्टॉक को देखिए, आप ध्यान दीजिए, उस पर नज़र रखिए, देखिए तीन साल में वो पाँच पाँच गुना दस दस गुना हो जाता है। झूठा एक भय का प्रसार किया जा रहा है कि लुट जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे, पैसा share bazaar में ध्वस्त हो जाएगा। अरे कुछ नहीं होता है, लोगों ने बनाया है पैसा। वैसे भी आपके पास कहाँ है, जीरो तो ही है। कुछ प्रयास करके आप पैसे इकट्ठे करके निवेश करके आपने पैसा बना लिया। बस यही मैं कहना चाहूँगा दोस्तों। Thank you for watching this video friends.